हेलो, जय हिंद। देखिए फ्रेंड्स, जो हमारी थर्ड ग्रेड मेन एग्जाम्स की सीरीज चल रही थी IT यानी सूचना प्रौद्योगिकी से संबंधित, उसमें देखिए जो नाइन्थ क्लास की पुस्तक में यहाँ पर आप देखिए जो चैप्टर दे रखे हैं, सबसे पहले तो एक चीज़ जितनी भी यहाँ पर ये इकाइयाँ दे रखी हैं, फर्स्ट इकाई, आगे यहाँ पर ये सेकंड इकाई, फिर ये थर्ड इकाई और फोर्थ इकाई, इन सभी इकाइयों को as it is put up करके हमारे थर्ड ग्रेड के सिलेबस के अंतर्गत डाला गया है। तो आपके जो प्रश्न बनने वाले हैं वो इसी पुस्तक से बनने वाले हैं। तो इनमें भी देखिए जो इम्पोर्टेंट चीज़ें वो हमें देखनी है, क्योंकि केवल पाँच ही प्रश्न हमसे पूछ जाने हैं, तो इसके अंतर्गत हमें पीएचडी नहीं करनी है, जो इम्पोर्टेंट है वो हमें देख लेना है। तो आज हम इस वीडियो में क्या देखने वाले हैं, जो चैप्टर नंबर सेकेंड है कंप्यूटर तंत्र, इनसे संबंधित क्वेश्चन। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करके अपना पॉजिटिव जो रेस्पॉन्स है इस सीरीज के प्रति जरूर दर्शाएं। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। कंप्यूटर में डाटा स्वीकार करने वाली युक्ति कौन सी है वो बताना है, सीपीयू, सीयू, इनपुट यूनिट या फिर आउटपुट यूनिट। तो देखिए यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर स, इनपुट यूनिट। तो आप ये ध्यान रखिएगा, कंप्यूटर में इनपुट यूनिट डाटा स्वीकार करने वाली युक्ति है। कंप्यूटर की किसी विशिष्ट भाषा में लिखे निर्देशों के समूह को क्या कहते हैं? प्रोग्राम, डाटा, सूचनाएं या फिर उपरोक्त सभी। तो देखिए इनको कहा जाता है प्रोग्राम। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर होगा। आगे देखते हैं, एक बाइट में होते हैं तो एक बाइट में कितने बिट होते हैं वो बताना है। तो ये आप कंटेस्ट ध्यान रखिएगा, इस प्रकार के प्रश्न पूछे हुए हैं। आठ बिट होते हैं। न्यूमेरिक की पेड का मुख्यतः उपयोग किया जाता है किसके अंतर्गत? टेक्स्ट प्रोसेसिंग में, ग्राफिक्स कार्यों में या फिर बैंकिंग कार्यों में या फिर उक्त सभी में। तो देखिए जो ये नाइन्थ क्लास की पुस्तक है इसके अंतर्गत इसकी अलग से उत्तरमाला भी दे रखी है, उसके अंतर्गत इसका जो सही आंसर माना गया है वो माना गया है सी, बैंकिंग कार्यों के अंतर्गत। तो जो मुख्यतः यहाँ पर देखिए जब वर्ड आ जाता है तब आपको ध्यान रखना है कि बैंकिंग कार्यों में मुख्यतः न्यूमेरिक कीपैड का उपयोग होता है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। माउस है एक, तो माउस क्या है? तो आप ध्यान रखिएगा माउस एक प्रकार का इनपुट उपकरण है। टाइपमेटिक की दर कितनी होती है? तो टाइपमेटिक की दर होती है दस बार प्रति सेकंड। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर होगा। किसी कागज पर प्रिंटर के द्वारा छपा हुआ आउटपुट कहलाता है, तो ये क्या कहलाता है? देखिए सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर अ, हार्ड कॉपी। तो आप ध्यान रखिएगा ये माइक्रोफिल्म होगा नहीं, फ्लॉपी भी होगा नहीं और सॉफ्ट कॉपी भी होगा नहीं। कागज पर प्रिंटर द्वारा छपा हुआ जो आउटपुट है वो हार्ड कॉपी होता है।
आगे यहाँ पर सी आर टी की आंतरिक सतह पर लेपित रहता है, तो क्या लेपित रहता है? तो देखिए ये रहता है फॉस्फोरस पदार्थ। ब नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा। प्रिंटिंग की वह तकनीक जो टाइपराइटर की तकनीक के समान होती है, तो ये क्या है? तो देखिए सही आंसर है यहाँ पर इम्पैक्ट प्रिंटिंग। तो ये आप ध्यान रखिएगा, ब नंबर ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। ड्रम प्रिंटर है, ड्रम प्रिंटर क्या है? करेक्टर प्रिंटर है, लाइन प्रिंटर है, पेज प्रिंटर है या फिर ग्राफिक्स जो प्रिंटर है वो है। तो देखिए सही आंसर क्या होगा यहाँ पर, इसका सही आंसर होगा ड्रम प्रिंटर एक प्रकार का लाइन प्रिंटर है, ऑप्शन नंबर ब। प्राथमिक संग्रहण माध्यम है, तो देखिए जो मेमोरी होती है वो क्या होती है? प्राथमिक संग्रहण माध्यम। तो ये आप ध्यान रखिएगा, बाकी सभी इसके अंतर्गत शामिल नहीं है। हार्ड डिस्क हो चाहे सी डी रोम हो, चुंबकीय टेप हो, ये इसमें नहीं आते हैं प्राथमिक संग्रहण माध्यम में। आगे यहाँ पर देखते हैं प्रकाशीय तकनीक का उपयोग होता है तो किसके अंतर्गत होता है? हार्ड डिस्क में, फ्लॉपी डिस्क में, इंक जेट प्रिंटर में या फिर सी डी रोम के अंतर्गत। तो इसका सही आंसर है सी डी रोम के अंतर्गत प्रकाशीय तकनीक का प्रयोग होता है। आगे देखते हैं माइक्रोफ्लॉपी की सामान्यतः संग्रहण क्षमता कितनी होती है? तो ये कितनी होती है? देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर स एक पॉइंट चौवालीस एम बी। बैंकिंग में अधिक उपयोग में लिए जाते हैं, तो बैंकिंग में अधिकतर उपयोग में लिए जाते हैं एम आई सी आर। तो ये आप ध्यान रखिएगा। एम आई सी आर की फुल फॉर्म क्या होती है कंटेस्टली आप ध्यान रखिएगा क्योंकि यहाँ से प्रश्न बन सकता है। तो एम से आपको ध्यान रखना है मैग्नेटिक, आई से आपको ध्यान रखना है इंक, सी से कैरेक्टर और आर से reader. Magnetic ink character reader, तो ये आप ध्यान रखिएगा। जो यहाँ पर देखिए ओ सी आर है, ओ सी आर की फुल फॉर्म क्या होती है? ऑप्टिकल करेक्टर रीडर, तो ये आप ध्यान रखिएगा। और ओ एम आर की फुल फॉर्म क्या होती है? तो ऑप्टिकल मार्क रीडर। तो इन सभी की फुल फॉर्म आप जरूर ध्यान रखिएगा क्योंकि यहाँ से प्रश्न आ सकते हैं। आगे यहाँ पर देखते हैं बहुचयनात्मक प्रश्नों की जांच किस उपकरण के द्वारा की जाती है? तो आप सभी को पता है ओ एम आर के द्वारा। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर होगा। आगे यहाँ पर देखते हैं छपे हुए अक्षरों को पढ़ने वाला उपकरण है, तो छपे हुए अक्षरों को जो पढ़ने वाला उपकरण है वो है ओ सी आर, तो आप ये ध्यान रखिएगा। चुंबकीय स्याही का उपयोग किसमें किया जाता है? O C R, O M R, M I C R या फिर उक्त सभी में। तो आप ये जरूर ध्यान रखिएगा। अधिकतर स्टूडेंट जिनको ये पता नहीं होगा वो तो उक्त सभी करके ही आएंगे, लेकिन चुंबकीय स्याही का उपयोग किया जाता है एम आई सी आर के अंतर्गत। तो आप ये ध्यान रखिएगा। इसके एम का मतलब ही क्या है? मैग्नेटिक, और आई का मतलब क्या है? इंक। तो आप इसको इस तरह ध्यान रखिए, चुंबकीय स्याही।
लाइन प्रिंटर उपयोगी है किसके अंतर्गत? तो देखिए लाइन जो प्रिंटर है वो उपयोगी है बिजली के बिलों को छापने में। फोटोकॉपी मशीन के सिद्धांत पर कौन सा प्रिंटर कार्य करता है? तो कौन सा कार्य करता है? लेजर प्रिंटर। ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर होगा। और ये हमारा अंतिम प्रश्न है, मोटी पुस्तक की स्कैनिंग के लिए कौन सा स्कैनर उपयुक्त है? तो इसका सही आंसर होगा flat bed scanner, option number ब। तो टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन इस चैप्टर के अंतर्गत दे रखे हैं जो कि हमने यहाँ पर डिस्कस किए हैं। हालांकि ये सारे प्रश्न हमने इससे पहले भी जो अगला फर्स्ट क्लास थी आईटी की उसके अंतर्गत भी डिस्कस किए हैं। यहाँ पर एक बार वापस आपका रिवीजन हुआ है। तो जितनी बार देखिए आप पढ़ी हुई चीज़ों का बार बार रिवीजन करेंगे वही आपके काम आएंगी। नई नई चीज़ें पढ़ने का तो कोई मतलब भी नहीं है। और स्टूडेंट वही सफल होंगे जिन्होंने अधिक से अधिक बार रिवीजन किया है। जो अलग अलग चीज़ों को पढ़ते हैं उनका देखिए जो सिलेक्शन का चांस है वो काफ़ी कम होता है, क्योंकि जब तक जो चीज़ें हमें प्रॉपरली याद नहीं होंगी तो वो हमें एग्ज़ाम में याद भी नहीं आएगी। अगर चीज़ आपको प्रॉपरली याद है तब भी आपके अधिक से अधिक प्रश्न सही होंगे, आप अपना जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छा कर पाएंगे मेन एग्ज़ाम के अंतर्गत। तो पढ़ी हुई चीज़ों को ही बार बार पढ़े, मेरा यही कहना है। थर्ड ग्रेड की टेस्ट सीरीज से अगर आप अभी तक ज्वाइन नहीं हुए तो आप gk tricks education की प्ले स्टोर एप्लीकेशन से को डाउनलोड करके वहाँ पर थर्ड ग्रेड की टेस्ट सीरीज से ज्वाइन हो सकते हैं। N C R T R B S C Rajasthan G K का भी अलग से पूरा कंटेंट ऐप पर अवेलेबल है, वो भी आप ले सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।